चोटे बच्चो का बुद्ध बहुत चोटे बच्चो का बुद्ध इतने चोटे बच्चो का बुद्ध के जिनको आप कहानियां सुना के बताएं कि बुद्ध हैं क्या एक चोटा बच्चा पैदा होता है कपिल वस्तु में नाम उसका कपिल वत्थू है बाद में भासा बदली तो कपिल वत्थू कर दिया तो कपिल वत्थू याद रखें तो अच्छा रहेगा कपिल वत्थू याद रहता है तो कोई बात नहीं तो वहाँ एक जो परिवार है खित का काम करता है किसानी का काम करता है, खेत हैं उनके और क्या बोलते हैं उनको उनको बोलते हैं जो साख सबजी वाले लोग यानि जो साख और सबजी उगाते हैं हरी हरी फसल उगाते हैं उनको साख सबजी वाला बोलते हैं तो इसलिए उनको साग के बोलते हैं, साग के लोग साग सब जो उगाते हैं, खेत में काम करते हैं तो सीहनू नाम का जो व्यक्ति है, उसके पास उसमें बड़ी मेहनत की, तो उसके पास सबसे ज़्यादा उसके खेत है खेतों में क्या बोते हैं? चावल बोते हैं तो एक तोहार मनाते हैं जिसको बोलते है वप मंगल उटसब वप बीज को बोलते है यानि बीज उगाने का तोहार फेस्टिबल आज भी चलता है भारत में उनके दो बेटे हैं एक का नाम रखते हैं वो सुद्दोधन और एक का रखते हैं अमीत ओधन अब सुद्धो धन का मतलब क्या है सुद्धो माने होता है से आधा दे और पुरा दे यानि सुद्धो धन और ओधन माने पका हुआ चावल और चावल है तो एक का मतलब है साफ और सुद्धो जो चावल है उनको बोलते हैं सुद्धो माने साफ हो गया तो अमीर होता था वो क्योंकि जिसके पाँ जादा खाना हो जाथा अमीर उससे में कार, बंगला, कोटी, चागफ, यह सब चीज़ा नहीं होती थी सब खेत होते थी कहते हैं इतने खेते के ज़ब धान बोये जाता था जब धहीं बोया जाता था तो एक हजार बैलों की जोड़ी चलती थी एक हजार हल चलते थे उनके हैं कितने बड़े खेत थे और खेत कैसे बनाते थे तब तो सारा जंगल था तो जंगल को हाथ से काटते थे लकड़ी वहाँ से लेके जाते थे फिर उसकी जड़ को निकालते थे फिर उसको समतल करते थे महां से मिट्टी अटाते थे पत्थर हटाते थे तब एक जाके खेत बनता था कैई सालों में तो कितनी महरत की होगी खेत बनाने के लिए तो उनके दो बेटे तो जो सुद्दोधन बेटे थे उनके शादी हुई महा माया की नाम की महिला से तो महा माया माया का मतलब बड़ा और माया का मतलब नाम हो गया तो महा माया के यहां एक पुत्र हुआ बहुत बाद में जाके हुआ जब सुद्दोधन लगबग बुड़े हो गए थे वो पैदा हुआ तो छोटा सा जो बच्चा था जब वो पैदा हुआ तो उसकी मा को सपना आया यानि महा माया को सपना आया कि उसने सपने में एक सफेध हाती को देखा जिसकी सून में कमल लगा था यानि कमल का फूल लेके सून का सपने में देखा पर वो उनके जर्म से पहले देखा तो हाती सफेद देखा बड़ा चलागा उनको और जो कमल का फूल देखा तो बड़ा चलागा तो जब वो पैदा हुआ तो उनको एक पदम नाम भी दिया यानि कुसंबी और पदम भी बोलते थे यानि के ये कमल के फूल हैं कमल नाम हो गया तो कमल जितना भी आप उनके चित्रों में अगर कहीं देखेंगे या किसी भी चित्र में आप देखोगे जो पूरी दुनिया में चित्र हैं तो उसमें कमल के फूल मिलेंगे आपको कहीं कोई चीज रखी होगी तो वो कमल के फूल का आसन होगा जहां वो बैठे हुए रहते हैं उसके नीचे आप देखो के ध्याद से तो कमल के फूल का नीचे पूरा आसन होता वो फूल पे बैठे रहते हैं कमल के पे तो जब पैदा हुए तो वो जंगल में पैदा हुए घर पे नहीं हुए आज कल तो हॉस्पिटल में पैदा होते हैं तब हॉस्पिटल नहीं थे तब तो घरों में पैदा होते थे या रास्ते में पैदा होते थे तो वहां कमल का एक तालाब था, कमल के तालाब बहुत होते थे तो कहते हैं कि उस कमल के तालाब में साथ बड़े-बड़े कमल के फूल खिले हुए थे तो वो साथ कमल के फूल भी उन्हें बड़े अच्छे लगे तो जहां साथ कमल के फूल दिखाए थे हैं वो भी भगवान बुद्ध के जरम से माने जाते हैं, कि यहाँ देखो भगवान बुद्ध हैं, और भगवान बुद्ध बड़े स्वस्ते पैदा हुए, क्योंकि उस समय तो polution होता नहीं था, सारा खाना बहुत बड़े होता था, और लोग बड़े तगड़े होते थे क्योंकि अपना काम करते थे कार, बंगला, चागर, कोठी और इसकोठों तो होते नहीं थे इसलिए सब लोग अपना काम करते थे तो जब वो महा माया बच्चे को लेकर अपने घर आई तो उसका नाम रखा सिद्धत सिद्धत, सिद्धत यानि जो सिद्ध कर दे, सिद्ध माने सफल होता है जो सफल कर दे, अथ माने अर्थ को यानि कि किसी चीज़ के अर्थ को सफल कर दे उसको सिद्धत रखा और गौतम रखा क्योंकि उनके यहाँ पे जो पसू थे वो बहुत पलते थे जो दूद बहुत आता था तो वो गौतम जो गौ है वो पसूं को भी बोला जाता है तो वो उनके गौतम करके साले बोला जाता था कि यहां पसू जाना है तो गौतम होगे तो सिद्धत गौतम नाम रखा तो उन्होंने एक डॉक्टर बुलाया कैसा डॉक्टर बलाया पीडिर्सियन डॉक्टर बलाया जिसको आप पीडियर्टिशन बोलते है या पीडियर्टिक बोलते है यानि बच्चों का डॉक्टर क्या नाम था उसका असित नाम था उसका असित भी बोलते है सेत माने होता है सफेद और ऐसे तमाने होता है काला यानि वो असित जो दौक्टर आये वो काले रंगे थे आज भी आपने बहुत सार लोग देखे होंगि जो काले डौक्टर को है उस समय तो बहुत थे, बड़े ग्यानी थे काले लोग तो वो आये तो उन्होंने कुई वो बच्चे के सबको č check करते थे घर कर जा के तो भट्चे को देखा चेक किया दो उनके साथ junior doctor और भी थे तो उनोंने देखा कि बच्चा तो ऐसा उनोंने कभी देखा है नहीं 32 तरह के उस समय चेक हुआ करते थे 32 बच्प्क जानी सरीर के 32 इस जो karakteristik सिक्स है जो लक्षण है उनको चेक करना है उनको देखना है तो जो 32 पॉइंट्स है उनको चेक करना होता है सरीर की सके कैसी है इसकी आँक कैसी है इसकी नान कैसी है साझ कैसा ले रहा है, यह पिसाब कैसा कर रहा है, सांस लेने में क्या दिक्कत है, रो तो नहीं रहा है, हस कितना रहा है, तो सारी बातें चेक करने के बाद में उन्होंने कहा perfect, यानि कि ऐसा बच्चा उन्होंने नहीं नहीं देखा, जो 32 के 32 के बिंदूओं पर बिलकुल perfect 100 पैसे 100 इसको म बच्चा है, और ऐसा स्वस्त बच्चा जो होगा, उसमें कुछ ना कुछ अच्छा करने का है, क्योंकि उसके अंदर high energy होती है, तो high energy वाला बच्चा माना गया, और यह कहा कि यह high energy, अगर यह physical काम में लगाएगा, यानि कि यह सारडिक काम करेगा, तो यह बहुत कुछ यानि खुद की study, खुद की study क्या होती है, self study के मतलब ऐसा नहीं है, कि किताब लेके आप कमने में खुद पढ़ेंगे, आज कल तो self study उसको बोलते हैं, उस समय self study का मतलब है, कि आप अपने सरीर में कैसे क्या घट रहा है, यानि कि आपको सरदर्द कैसा होता है, अब यह सर आपके सर में यहां से लेके, यहां से लेके, यहां से लेके, यहां से लेके, यहां तक कैसे चल रहा है, या आपको भूक लग रही है, तो उसका एसास कैसे हो रहा है, या आप सांस ले रहे हैं, तो सांस कितना हिला रही है, अंदर कैसे जा रही है, ठंडी है, या गरम है, या आप चल रहे हैं तो आपके चलते समय क्या एनरजी है, कौन-कौन सी हड़ी आपकी टक-टक कर रही है, कौन-कौन सी पट-पट कर रही है, या आप बोल रहे हैं तो बोलने में आवाज कैसी निकल लही है, या आप जब देख रहे हैं तो आपकी निगा कैसे काम कर रही है इसको खुद की study बोलते थे self study, अत अज्ञन बोलते थे बाद मैं इसको अत अज्ञन भी बोला या अज्ञन भी बोला गया अज्ञन भी बोला गया तो ये जो अत अज्ञन है यानि Selfish Study है, अगर उसमें जाज जाएगा तो भी एक्ष्टीम पर जाएगा, उपर जाएगा ऐसा बच्चा बहुत कम होता है, जो स्वस्ते हो और स्वस्ते बच्चे सारे सारे, इसलिए आप सबसे पहले तो स्वस्ते रहे सबसे जरूरी है, आप अगर सबसे रहेंगे तो आपका सारा सरी अच्छा रहेगा तो आप कोई काम करेंगे, तो अच्छा करेंगे तो इस तरह से उन्होंने वो सारे लक्षन महां बताए, बताने के बाद में उनको बड़ा अपसोस भी हुआ, कि ये बच्चा बड़े होके कुछ अच्छा बनेगा, और मैं तो बोड़ा हो गया मैं देख नहीं पाऊंगा, मर कोई बात नहीं उनका जीवन इतने सारे बच्चों को देखते देखते गया, पहली बार ऐसा बच्चा आया, तो वो खुशी के मारे उनके आंसो निकलाए और वो वहां रोए गी, रोए तो उन्होंने पूछा, सुदो दन्ने और अमीतो दन्ने और महा माया ने कि क्या हुआ क्या नहीं हो, तो उन्हें बताया कि बच्चा 32 लेस्टरों से परिपून है और ये कुछ अच्छा करेगा और मैं देख नहीं पाँगा मैं इसको श्टडी करता, मैं इसको देखता कि ये कैसे कैसे काम करेगा, पहले बार मुझे ऐसा बच्चा मिला है, चलो खिर कोई बात नहीं, जो भी हैस हो है, अब देख लिए हैं मैंने ये भी खुशी है, तो वो देखके वहाँ से चले जाते हैं ये उनके पैदा होने की घटना रही है और अगले एपिशोड में मैं आपको और बताऊँगा कि बच्पन की क्या क्या होंगी घटना है कैसी किछ रही है, वुद्ध बलकुल साधान व्यक्ति थे, जैसे आप बच्चे हो, वैसे ही वो बच्चे थे वो भी खेतिय थे, किसान थे आप भी कहीना कहीं, जो आपके फादर काम करते हैं ही रहे हैं, वो यहीं भारत के थे आप भी यहीं भारत के हैं, उलको सिंपल आप ही की तरह थे, बस थोड़े से महनत थे, महनत करता है आदमी तो आगे तक पहुंच जाता है धन्यवाद, आप सभी से यह निविदन है, कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है, या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए, या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे भी चला सकते है अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गच्छामे संधन शरनं गच्छामे धन्यवाद शरनं गच्छामे थांधं शरन गच्छा में संधं शरन गच्छा में